Hello friends, welcome to my channel study with Shilpi. Friends, हम लोग UGC NET exam के second paper geography, PGT geography and all upcoming geography exams की तैयारी कर रहे हैं। फ्रेंड्स, आज हम Geography में Geography के महत्वपूर्ण One liner questions को पढ़ेंगे जो कि सभी exams में पूछे जाते हैं और आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके फ्रेंड्स, तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, सूर्य ग्रहण में पूर्ण सूर्य ग्रहण की अधिकतम अवधि होती है। तो इसका सही आंसर है फ्रेंड्स सात मिनट चालीस सेकेंड। सूर्य ग्रहण में पूर्ण सूर्य ग्रहण की अधिकतम अवधि सात मिनट चालीस सेकेंड होती है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, हिमालय की किस चोटी का नाम सागर माथा है? तो फ्रेंड्स, इसका सही आंसर है एवरेस्ट। सागर माथा किस चोटी का नाम है? एवरेस्ट चोटी का नाम है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, गंगा को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? तो फ्रेंड्स, गंगा को बांग्लादेश में पद्मा के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है, तीस्ता नदी किस बृहद नदी व्यवस्था के अंतर्गत आती है? तो फ्रेंड्स, इसका सही आंसर है ब्रह्मपुत्र नदी के। तीस्ता किसकी सहायक नदी है? ब्रह्मपुत्र नदी की। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, किस नदी को बूढ़ी गंगा के नाम से जाना जाता है? तो फ्रेंड्स, गोदावरी नदी को बूढ़ी गंगा के नाम से जाना जाता है। किस नदी को बूढ़ी गंगा के नाम से जाना जाता है? गोदावरी नदी को। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, सैन फ्रांसिस्को से व्लादिवोस्टोक के लिए न्यूनतम दूरी तय करने हेतु किस एक महासागर के ऊपर से उड़ान भरनी होगी? तो इसका सही आंसर है फ्रेंड्स प्रशांत महासागर के ऊपर से। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, लहोत्से पर्वत श्रेणी किस देश में है? तो फ्रेंड्स, लहोत्से पर्वत श्रेणी है नेपाल में। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, धौलाधार तथा पीर पंजाल पर्वत श्रेणियों के मध्य कौन सी घाटी स्थित है? तो फ्रेंड्स, धौलाधार तथा पीर पंजाल पर्वत श्रेणियों के मध्य कुल्लू घाटी स्थित है। नेक्स्ट है, वर्जीनिया तंबाकू प्रमुखतया किस देश में उगाई जाती है? तो फ्रेंड्स, इसका सही आंसर है संयुक्त राज्य अमेरिका में। वर्जीनिया तंबाकू प्रमुखतया संयुक्त राज्य अमेरिका में उगाई जाती है। नेक्स्ट है, एशिया का मृतक सागर डेड सी किस प्रकार की घाटी का उदाहरण है? तो फ्रेंड्स, एशिया का मृत सागर या डेड सी रिफ्ट घाटी का उदाहरण है। किस घाटी का? रिफ्ट घाटी का। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, भारत का छोटा नागपुर का पठार किस प्रकार का पठार है? तो फ्रेंड्स, भारत का छोटा नागपुर का पठार गुंबदाकार पठार है। किस प्रकार का पठार है? गुंबदाकार। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, संसार का प्रसिद्ध डोनवासा कोयला क्षेत्र किस देश में है? तो फ्रेंड्स, संसार का प्रसिद्ध डोनवासा कोयला क्षेत्र है यूक्रेन में। कहाँ है? यूक्रेन में है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, मोटर गाड़ी निर्माण करने वाली हेनरी फोर्ड कंपनी, कौन सी? हेनरी फोर्ड कंपनी किस शहर में है? तो फ्रेंड्स, इसका सही आंसर है डेट्रॉइट में। नेक्स्ट है, भद्रावती किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? तो फ्रेंड्स, भद्रावती प्रसिद्ध है लौह इस्पात उद्योग के लिए। नेक्स्ट है, पिंपरी या पुणे किस कंपनी के लिए प्रसिद्ध है? तो फ्रेंड्स, इसका सही आंसर है हिंदुस्तान एंटीबायोटिक लिमिटेड के लिए। पिंपरी या Pune Hindustan antibiotic limited company के लिए प्रसिद्ध है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, व्युत्क्रम ताप होता है। क्या होता है व्युत्क्रम ताप? ऊंचाई के साथ तापमान का बढ़ना व्युत्क्रम ताप या इन्वर्जन टेम्परेचर कहलाता है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, एशिया में उत्तर से दक्षिण की ओर क्रम से पाई जाने वाली प्राकृतिक वनस्पति प्रदेशों का सही अनुक्रम है। तो इसका सही अनुक्रम है friends tundra, taiga, steppe, savanna और भूमध्य रेखी। एशिया में उत्तर से दक्षिण की ओर प्राकृतिक वनस्पति का सही क्रम है टुंड्रा, टैगा, स्टेपी, सवाना और भूमध्यरेखीय प्रदेश। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, विश्व का कहवा पत्तन कहलाता है। कौन कहलाता है विश्व का कहवा पत्तन? साओ पालो कहलाता है। नेक्स्ट है, अमेरिका में पिट्सबर्ग किस हेतु प्रसिद्ध है? तो फ्रेंड्स, पिट्सबर्ग प्रसिद्ध है लौह इस्पात उद्योग के लिए। नेक्स्ट है, विश्व का सर्वाधिक घनी आबादी वाला क्षेत्र है। तो फ्रेंड्स, विश्व का सर्वाधिक घनी आबादी वाला क्षेत्र है दक्षिण एशिया क्षेत्र। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय एटलस एवं तत्वगत मानचित्र संगठन कहाँ स्थित है? तो फ्रेंड्स, राष्ट्रीय एटलस एवं तत्वगत मानचित्र संगठन स्थित है कोलकाता में। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, बिली विली क्या है? तो इसका सही आंसर है फ्रेंड्स, बिली विली ऑस्ट्रेलिया के ऊपर चलने वाला उष्णकटिबंधीय चक्रवात है। ओके फ्रेंड्स, बिली विली ऑस्ट्रेलिया के ऊपर चलने वाला उष्णकटिबंधीय चक्रवात होता है। नेक्स्ट है, गुरु शिखर एक चोटी है कहाँ की? माउंट आबू की। गुरु शिखर माउंट आबू की एक चोटी है। नेक्स्ट है, योजना आयोग द्वारा भारत को कितने कृषि जलवायु क्षेत्रों में बांटा गया है? तो फ्रेंड्स, योजना आयोग द्वारा भारत को पंद्रह कृषि जलवायु क्षेत्रों में बांटा गया है। कितने कृषि जलवायु क्षेत्रों में? पंद्रह कृषि जलवायु क्षेत्रों में। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, ग्रेट डिवाइडिंग रेंज अवस्थित है कहाँ? ऑस्ट्रेलिया में। ग्रेट डिवाइडिंग रेंज ऑस्ट्रेलिया में अवस्थित है। नेक्स्ट है, पिरेनीज पर्वत किन देशों के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है? तो फ्रेंड्स, पिरेनीज पर्वत फ्रांस और स्पेन के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, वेनेजुएला के घास के मैदान क्या कहलाते हैं? तो फ्रेंड्स, वेनेजुएला के घास के मैदान कहलाते हैं लानोज। क्या कहलाते हैं वेनेजुएला के घास के मैदान? लानोज कहलाते हैं। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, कार्डेमम हिल कहाँ स्थित है? तो फ्रेंड्स, कार्डेमम हिल स्थित है केरल में। कहाँ स्थित है कार्डेमम हिल? केरल में स्थित है। नेक्स्ट है, बूढ़ी गंडक नदी का स्रोत है। क्या है बूढ़ी गंडक नदी का स्रोत? सोमेश्वर की पहाड़ियाँ। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, कोयल कारो विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो फ्रेंड्स, कोयल कारो विद्युत परियोजना स्थित है हिमाचल प्रदेश में। नेक्स्ट है, ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम कहाँ से हुआ है? तो फ्रेंड्स, ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम हुआ है तिब्बत में कैलाश पर्वत से। नेक्स्ट है, भारत का कौन सा राज्य सबसे अधिक राज्यों की सीमा को स्पर्श करता है? तो इसका सही आंसर है फ्रेंड्स उत्तर प्रदेश। भारत का उत्तर प्रदेश राज्य सबसे अधिक सीमाओं को स्पर्श स्पर्श करता है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, डॉगर बैंक से तात्पर्य है। डॉगर बैंक से क्या तात्पर्य है? पूर्व अटलांटिक के मत्स्य क्षेत्र से। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, इंदिरा पॉइंट क्या है? तो फ्रेंड्स, इंदिरा पॉइंट भारत के दक्षिणतम स्थल को इंदिरा पॉइंट नाम दिया गया है, जो कि कहाँ स्थित है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। ओके फ्रेंड्स, तो भारत के दक्षिणतम स्थल को क्या नाम दिया गया है? इंदिरा पॉइंट दिया गया है, जो कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। नेक्स्ट है, भारत की सीमाएं कितने देशों से जुड़ी हैं और वे कौन-कौन से देश हैं? तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो भारत की सीमाएं सात देशों से जुड़ी हैं और वो कौन-कौन से देश हैं? वो देश हैं पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चीन, नेपाल, भूटान, म्यांमार तथा बांग्लादेश। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? तो फ्रेंड्स, भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर है केटू या कंजा कंचनजंघा। क्या है? केटू या कंचनजंघा भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर है, जिसकी ऊंचाई 8611 मीटर है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, हॉलीवुड कहाँ स्थित है और क्यों प्रसिद्ध है? तो फ्रेंड्स, हॉलीवुड संयुक्त राज्य अमेरिका में कैलिफोर्निया राज्य के लॉस एंजल्स में स्थित है और यह चलचित्र और दूरदर्शन उद्योग केंद्रित है और यहाँ चलचित्र और दूरदर्शन उद्योग केंद्रित है। यानी फ्रेंड्स, हॉलीवुड जो है वो संयुक्त राज्य अमेरिका में कैलिफोर्निया राज्य के लॉस एंजल में स्थित है, जहां पर चलचित्र और दूरदर्शन उद्योग केंद्रित है, यानी वो चलचित्र और दूरदर्शन उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, भारत में सात बहनों का राज्य किसे कहते हैं? तो फ्रेंड्स, भारत में सात बहनों का राज्य कहते हैं पूर्वोत्तर भारत के सात पहाड़ी राज्यों को, जिनमें आते हैं असम, नागालैंड, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा। ओके फ्रेंड्स, तो भारत में सात बहनों का राज्य पूर्वोत्तर भारत के सात पहाड़ी राज्यों को कहते हैं, जिसके अंतर्गत असम, नागालैंड, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा आते हैं। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, विश्व वन्य जीव निधि का शुभंकर क्या है? तो फ्रेंड्स, विश्व वन्य जीव निधि का शुभंकर है पंडा। क्या है? पंडा है विश्व वन्य जीव निधि का शुभंकर। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, जीवाश्म नेशनल पार्क अवस्थित है। कहाँ अवस्थित है जीवाश्म नेशनल पार्क? मध्य प्रदेश के मंडला जिले में। ओके फ्रेंड्स, तो मध्य प्रदेश के मंडला जिले में जीवाश्म नेशनल पार्क अवस्थित है। नेक्स्ट है, इदुक्की जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो फ्रेंड्स, इदुक्की जल विद्युत परियोजना केरल में स्थित है। कहाँ स्थित है इडुक्की जल विद्युत परियोजना? तो इडुक्की जल विद्युत परियोजना केरल राज्य में स्थित है। नेक्स्ट है, महासागरीय ज्वार संबंधी अप्रगामी तरंग सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। किसने किया था? एयरी ने किया था। महासागरीय ज्वार संबंधी अप्रगामी तरंग सिद्धांत का प्रतिपादन एयरी ने किया था। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, गोविंद सागर किस बांध का जलाशय है? तो फ्रेंड्स, गोविंद सागर रिहंद बांध का जलाशय है। नेक्स्ट है, प्रवाल विरंजन परिणाम है। इसका सही आंसर है फ्रेंड्स समुद्री जल प्रदूषण का। प्रवाल विरंजन या कोरल ब्लीचिंग समुद्री जल प्रदूषण का परिणाम है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, बरमूडा त्रिकोण स्थित है। कहाँ स्थित है? उत्तरी अटलांटिक महासागर में। बरमूडा त्रिकोण उत्तरी अटलांटिक महासागर में स्थित है। नेक्स्ट है, येलो स्टोन नेशनल पार्क अवस्थित है। कहाँ अवस्थित है? संयुक्त राज्य अमेरिका में। येलो स्टोन नेशनल पार्क संयुक्त राज्य अमेरिका में अवस्थित है। नेक्स्ट है, सिंगापुर द्वीप मलाया प्रायद्वीप से किस जल संधि द्वारा अलग किया जाता है? तो फ्रेंड्स, सिंगापुर द्वीप मलाया प्रायद्वीप से मलक्का जल संधि द्वारा अलग किया जाता है। नेक्स्ट है, जम्मू कश्मीर राजमार्ग पर जवाहर सुरंग किस पर्वत श्रेणी में है? तो फ्रेंड्स, जम्मू कश्मीर राजमार्ग पर जवाहर सुरंग पीर पंजाल श्रेणी पर है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, लद्दाख एवं जास्कर पर्वत श्रेणियों के बीच से कौन सी नदी प्रवाहित होती है? तो फ्रेंड्स, लद्दाख एवं जास्कर पर्वत श्रेणियों के बीच से सिंधु नदी, कौन सी नदी? सिंधु नदी प्रवाहित होती है। नेक्स्ट है, उदयपुर की जावर खाने किसके श्रेणियों के बीच में कौन सी नदी प्रवाहित होती है? तो इसका सही आंसर है फ्रेंड्स जिंक या जस्ता के लिए। नेक्स्ट है, तुलबुल परियोजना किस नदी पर है? तो फ्रेंड्स, तुलबुल परियोजना है झेलम नदी पर। नेक्स्ट है, दक्षिण मध्य रेलवे का मुख्यालय स्थित है। कहाँ स्थित है दक्षिण मध्य रेलवे का मुख्यालय? सिकंदराबाद में। नेक्स्ट है, ह्वांगहो नदी किस सागर में गिरती है? तो फ्रेंड्स, ह्वांगहो नदी गिरती है पीत सागर में। नेक्स्ट है, सरिस्का सेंचुरी किस राज्य में स्थित है? तो फ्रेंड्स, सरिस्का सेंचुरी स्थित है राजस्थान राज्य में। नेक्स्ट है, इंदिरा गांधी नहर किन नदियों के जल का उपयोग करती है? तो फ्रेंड्स, इंदिरा गांधी नहर को सतलज और ब्यास नदियों के संगम पर निर्मित हरिके बांध से जल मिलता है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, सरदार सरोवर परियोजना किस राज्य से संबंधित है? तो फ्रेंड्स, सरदार सरोवर परियोजना संबंधित है गुजरात राज्य से। नेक्स्ट है, बांदीपुर प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? तो friends, Bandipur project tiger reserve स्थित है कर्नाटक में। बांदीपुर कहाँ स्थित है? कर्नाटक में स्थित है। नेक्स्ट है, विश्व में सबसे अधिक कॉफी उत्पादक देश है कौन सा है फ्रेंड्स? ब्राजील है। विश्व में सबसे अधिक कॉफी उत्पादक देश ब्राजील है। नेक्स्ट है, लुफ्थांसा किस देश की एयरवेज है? तो फ्रेंड्स, लुफ्थांसा जर्मनी की एयरवेज है। नेक्स्ट है, क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे छोटा देश है कौन सा है? वेटिकन सिटी। क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे छोटा देश वेटिकन सिटी है। नेक्स्ट है, भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर है कौन सा है? केटू या गॉडविन। भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर केटू या गॉडविन है। नेक्स्ट है, पृथ्वी से सूर्य की औसत दूरी कितनी है? तो इसका सही आंसर है फ्रेंड्स चौदह दशमलव नौ जीरो करोड़ किलोमीटर। पृथ्वी से सूर्य की औसत दूरी चौदह दशमलव नौ जीरो करोड़ किलोमीटर है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है स्वर्णिम चतुर्भुज द्योतक है। किसका द्योतक है स्वर्णिम चतुर्भुज? चार विराट नगरों दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता को अंतर संबंधित करने वाले सुपर राज मार्ग का। स्वर्णिम चतुर्भुज चार विराट नगरों दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता को अंतर संबंधित करने वाले सुपर राजमार्ग का द्योतक है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है योजना आयोग ने भारत को कितने कृषि जलवायु प्रदेशों में बांटा था? तो फ्रेंड्स, योजना आयोग ने भारत को पंद्रह कृषि जलवायु प्रदेशों में बांटा था। नेक्स्ट है गुरु शिखर एक चोटी है किसकी? माउंट आबू की। माउंट आबू की गुरु शिखर एक चोटी है। नेक्स्ट है गोकुल ग्राम योजना चल रही है, कहाँ चल रही है? गुजरात में। नेक्स्ट है तेलुगु गंगा परियोजना के जल में हिस्सेदार राज्य हैं कौन कौन से? आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश तथा महाराष्ट्र। नेक्स्ट है नर्मदा और ताप्ती नदियों से घिरा पर्वत है कौन सा? सतपुड़ा पर्वत। नर्म, नर्मदा और ताप्ती नदियों से घिरा पर्वत है सतपुड़ा पर्वत। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है संसार के निकल उत्पादन में लगभग नब्बे प्रतिशत योगदान किस देश का है? तो फ्रेंड्स, संसार के नब्बे प्रतिशत निकल उत्पादन में जिसका सर्वाधिक योगदान है वो है कनाडा। कौन है फ्रेंड्स? कनाडा है जिसका संसार के निकल उत्पादन में लगभग नब्बे प्रतिशत योगदान है। नेक्स्ट है प्रायद्वीपीय पठार की अधिकांश नदियां पूर्व की ओर बहती हैं और बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं। कौन सी नदियां पश्चिम की ओर प्रवाहित होकर अरब सागर में गिरती हैं? तो वो है फ्रेंड्स नर्मदा और ताप्ती नदियां जो कि पश्चिम की ओर प्रवाहित होकर अरब सागर में गिरती हैं। नेक्स्ट है कुओं द्वारा सिंचाई का सर्वाधिक अनुपात क्रमशः राजस्थान, गुजरात व उत्तर प्रदेश में है। नलकूपों की प्रतिशतता किस राज्य में सर्वाधिक है? तो इसका सही आंसर है फ्रेंड्स उत्तर प्रदेश में। नलकूपों की प्रतिशतता उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है भारत में चाय की सर्वाधिक उत्पादकता असम में है, जबकि सर्वश्रेष्ठ चाय दार्जिलिंग में पैदा की जाती है। देश में हरी चाय किस राज्य में पैदा की जाती है? तो इसका सही आंसर है फ्रेंड्स हिमाचल प्रदेश में। हरी चाय सर्वाधिक हिमाचल प्रदेश में पैदा की जाती है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है बगलिहार जल विद्युत परियोजना किस नदी पर बनाई जा रही है? तो फ्रेंड्स बगलिहार जल विद्युत परियोजना बनाई जा रही है चिनाब नदी में। कहाँ बनाई जा रही है? चिनाब नदी में। नेक्स्ट है भारत में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान मौसिनराम किस राज्य में है? तो फ्रेंड्स, भारत में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान मौसिनराम है मेघालय में। कहाँ है फ्रेंड्स? मेघालय में है। नेक्स्ट है, भारत के किस राज्य में मानसून का आगमन सबसे पहले होता है? तो फ्रेंड्स, भारत में मानसून का आगमन सबसे पहले केरल में होता है। नेक्स्ट है, किस ग्रह के चारों ओर स्पष्ट वलय हैं? तो फ्रेंड्स, इसका सही आंसर है शनि। शनि ग्रह के चारों ओर स्पष्ट वलय हैं। नेक्स्ट है, पाक स्ट्रेट किन देशों को जोड़ता है? तो फ्रेंड्स, पाक स्ट्रेट जोड़ता है भारत और श्रीलंका को। नेक्स्ट है, भूकंप तथा इससे संबंधित परिघटनाओं का वैज्ञानिक अध्ययन किस नाम से जाना जाता है? तो फ्रेंड्स, ये जाना जाता है सिस्मोलॉजी के नाम से। नेक्स्ट है, विक्टोरिया द्वीप स्थित है, कहाँ स्थित है? कनाडियन आर्कटिक में स्थित है। नेक्स्ट है, देवदार वृक्ष सामान्यतः किस तरह के स्थान में पाए जाते हैं? तो फ्रेंड्स, इसका सही आंसर है पहाड़ी वन। किस तरह के स्थानों में पाए जाते हैं? पहाड़ी स्थानों में देवदार वृक्ष पाए जाते हैं, समशीतोष्ण पहाड़ी वनों में पाए जाते हैं। नेक्स्ट है, यूरोप के वासजेस तथा ब्लैक फॉरेस्ट पर्वत किस प्रकार के पर्वतों के उदाहरण हैं? तो फ्रेंड्स, यूरोप के वासजेस तथा ब्लैक फॉरेस्ट भ्रंशोथ या ब्लॉक पर्वत के उदाहरण हैं। नेक्स्ट है, फिजी द्वीप अवस्थित है, कहाँ अवस्थित है? प्रशांत महासागर में। फ्रेंड्स, आप इस क्वेश्चन को एक बार और ध्यान से देखिएगा कि देवदार वृक्ष सामान्यतया समशीतोष्ण पहाड़ी वनों में पाए जाते हैं। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, जस्ता के लिए प्रसिद्ध जावरा खाने किस राज्य में स्थित है? तो फ्रेंड्स, जस्ता के लिए जावरा खाने स्थित हैं राजस्थान राज्य में। नेक्स्ट है, किम्बरले किसके लिए प्रसिद्ध है? तो फ्रेंड्स, किम्बरले प्रसिद्ध है सोने की खदान के लिए। किस लिए प्रसिद्ध है किम्बरले? सोने की खदान के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है, ज्योग्राफिया के लेखक हैं, कौन है ज्योग्राफिया के लेखक? इरेटोस्थनीज। कौन है ज्योग्राफिया के लेखक? तो इरेटोस्थनीज हैं। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, किसी स्थान के औसत तापमान एवं वर्षा की दिशाओं को निरूपित करने हेतु बारह भुजाओं वाले आरेख को क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स, इसका सही आंसर है हीदर ग्राफ। किसी स्थान के औसत तापमान एवं वर्षा की दिशाओं को निरूपित करने हेतु बारह भुजाओं वाले आरेख को हीदर ग्राफ कहते हैं। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, उत्तराखंड की किस नदी पर हिरी बांध का निर्माण किया गया है? तो फ्रेंड्स, उत्तराखंड की भागीरथी और भिलांगना के संगम स्थल से नीचे हिरी बांध का निर्माण किया गया है। ओके फ्रेंड्स, तो आपको याद रखना है कि भागीरथी और भिलांगना के संगम स्थल से नीचे हिरी बांध का निर्माण किया गया है। नेक्स्ट है, लैटिन अमेरिका का औद्योगिक दृष्टि से सर्वाधिक विकसित देश कौन सा है? तो फ्रेंड्स, लैटिन अमेरिका का औद्योगिक दृष्टि से सर्वाधिक विकसित देश है अर्जेंटीना। कौन सा देश है? अर्जेंटीना है लैटिन अमेरिका का औद्योगिक दृष्टि से सर्वाधिक विकसित देश। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, सहारा मरुस्थल से भूमध्य सागरीय प्रदेश की ओर बहने वाला गर्म गर्म धूल से लदा हुआ पवन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मिस्ट्रल कहा जाता है। नेक्स्ट है, तिब्बत का पठार विश्व में सबसे बड़ा एवं ऊंचा है। यह जिन पर्वत श्रेणियों के मध्य में स्थित है वे हैं कुनलुन और हिमालय। तिब्बत का पठार विश्व में सबसे बड़ा एवं ऊंचा है। जिन पर्वत श्रेणियों के मध्य स्थित है वे पर्वत श्रेणियां हैं कुनलुन एवं हिमालय। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, कुकी एवं मंगोलाइड प्रजाति है। यह भारत के किस राज्य में सर्वाधिक संख्या में रहती है? कुकी एक मंगोलाइड प्रजाति है, यह भारत के असम राज्य में रहती है। ओके फ्रेंड्स, तो कुकी एक मंगोलाइड प्रजाति है जो कि असम राज्य में रहती है, आपको ये याद रखना है। नेक्स्ट है, डागर बैंक जो प्रसिद्ध मत्स्य उत्पादन उत्पादक स्थल है स्थित है। कहाँ स्थित है? उत्तर पश्चिमी यूरोपीय तट पर। डागर बैंक जो प्रसिद्ध मत्स्य उत्पादक स्थल है वो उत्तर पश्चिमी यूरोपीय तट पर स्थित है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, भारत पाकिस्तान के बीच भारत पाकिस्तान के बीच चलने वाली दो ट्रेनें कौन कौन सी हैं? एक है समझौता एक्सप्रेस जो कि अटारी से लाहौर तक चलती है और दूसरी है थाना एक्सप्रेस जो कि मुनाबाव से खोखरापार तक चलती है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, तड़ित झंझा उत्पन्न होते हैं किससे? वर्षा स्तरीय मेघों से। तड़ित झंझा वर्षा स्तरीय मेघों से उत्पन्न होते हैं। नेक्स्ट है, चक्रवात क्या है? तो इसका सही आंसर है फ्रेंड्स, उत्तरी गोलार्ध में निम्न दाब तंत्र वाला वामावर्त पवन चक्रवात कहलाता है। नेक्स्ट है, दक्षिण पूर्व एशिया का अकेला स्थल अवरुद्ध लैंडलॉक देश है कौन सा? लाओरा। दक्षिण पूर्व एशिया का अकेला स्थल अवरुद्ध देश है लाओरा। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, नेपाल का प्रसिद्ध औद्योगिक नगर है कौन सा? विराटनगर। नेपाल का प्रसिद्ध औद्योगिक नगर विराटनगर है। नेक्स्ट है रंगा नदी जल विद्युत शक्ति योजना जो उत्तरी पूर्वी क्षेत्र में सबसे बड़ी है, अवस्थित है। कहाँ अवस्थित है? अरुणाचल प्रदेश में। रंगा नदी जल विद्युत शक्ति योजना जो कि उत्तरी पूर्वी क्षेत्र में सबसे बड़ी है, अरुणाचल प्रदेश में अवस्थित है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है नर्मदा और सोन नदी के उद्गम स्थल कहाँ पर है? अमरकंटक की पहाड़ियों पर। नर्मदा और सोन नदियों का उद्गम स्थल अमरकंटक की पहाड़ियों से है। नेक्स्ट है नागरकोली से श्रीलंका जाने के लिए किस जलडमरू मध्य खाड़ी को पार करना पड़ेगा? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर है मन्नार की खाड़ी को। नेक्स्ट है भारत का केंद्रीय मत्स्य शोध संस्थान कहाँ स्थित है? तो फ्रेंड्स भारत का केंद्रीय मत्स्य शोध संस्थान स्थित है कोचीन में। कहाँ स्थित है? कोचीन में स्थित है भारत का केंद्रीय मत्स्य शोध संस्थान। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है मंगोलाइट मिलती है, कहाँ मिलती है? पूर्वी एशिया में। फ्रेंड्स मंगोलाइट एक प्रजाति है जो कि पूर्वी एशिया में मिलती है। नेक्स्ट है सारगैसो सागर स्थित है, कहाँ स्थित है? अटलांटिक महासागर में। अटलांटिक महासागर में। तो सारगैसो सागर अटलांटिक महासागर में स्थित है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है रूर स्थित है कहाँ? जर्मनी में। रूर क्षेत्र कहाँ स्थित है? जर्मनी में स्थित है। नेक्स्ट है स्वेज नहर की लंबाई कितनी है? एक सौ छाछठ किलोमीटर। स्वेज नहर की लंबाई एक सौ छाछठ किलोमीटर है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है किस क्षेत्र को विश्व की छत कहा जाता है? तो फ्रेंड्स विश्व की छत कहा जाता है पामीर के पठार को। किसे कहा जाता है? रूफ ऑफ द वर्ल्ड. तो पामीर के पठार को विश्व की छत या रूफ ऑफ द वर्ल्ड कहा जाता है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है अर्जेंटीना के पास के मैदान कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? पंपास कहलाते हैं। अर्जेंटीना के घास के मैदान पंपास कहलाते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे गलत लिखा हुआ, पास की जगह घास होगा कि अर्जेंटीना के घास के मैदान पंपास कहलाते हैं। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है इंदिरा गांधी नहर ने किस क्षेत्र का भूदृश्य बदल दिया? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर है उत्तरी पश्चिमी राजस्थान का। इंदिरा गांधी नहर ने उत्तरी पश्चिमी राजस्थान का भूदृश्य बदल दिया। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है कैगा किसके उत्पादन से के जाना जाता है? कैगा किसके उत्पादन के लिए जाना जाता है? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर है नाभिकीय ऊर्जा के उत्पादन के लिए। कैगा नाभिकीय ऊर्जा के उत्पादन के लिए जाना जाता है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, किस उपग्रह का आकार पृथ्वी के आकार के लगभग बराबर है? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर है शुक्र का। किस उपग्रह का आकार पृथ्वी के आकार के लगभग बराबर है? शुक्र का। फ्रेंड्स पृथ्वी और शुक्र को जुड़वा बहन भी कहते हैं। तो आपको याद रखना है कि किस उपग्रह का आकार पृथ्वी के आकार के बराबर है, तो शुक्र का आकार पृथ्वी ग्रह के बराबर है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, भारत में स्थित सतपुड़ा पर्वत को आप किस श्रेणी में रखते हैं? तो फ्रेंड्स भारत में स्थित सतपुड़ा पर्वत को हम अवशिष्ट पर्वत श्रेणी में रखते हैं। यानी फ्रेंड्स सतपुड़ा पर्वत जो है वह अवशिष्ट पर्वत श्रेणी का उदाहरण है। नेक्स्ट है, भारत का उपग्रह इनसेट फोर बी वर्ष 2007 में कहाँ से छोड़ा गया था? तो फ्रेंड्स भारत का उपग्रह इनसेट फोर बी 2007 में फ्रेंच गुयाना से छोड़ा गया था। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, नंदा देवी चोटी हिमालय की किस भाग की चोटी है? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर है कुमाऊं हिमालय की। नंदा देवी चोटी कुमाऊं हिमालय की चोटी है। नेक्स्ट है, कौन सा ज्वालामुखी भूमध्य सागर का प्रकाश ग्रह माना जाता है? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर है स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी। भूमध्य सागर का प्रकाश ग्रह स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी माना जाता है। नेक्स्ट है, विश्व का कहवा पत्तन कहलाता है। कौन कहलाता है? सेंटोस। विश्व का कहवा पत्तन सेंटोस कहलाता है। नेक्स्ट है, किस नगर को जापान का पिट्सबर्ग कहते हैं? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर है ओसाका को जापान का पिट्सबर्ग कहते हैं। नेक्स्ट है, कालाहारी मरुस्थल कहाँ है? तो फ्रेंड्स कालाहारी मरुस्थल है बोत्सवाना में। नेक्स्ट है, तेलुगु गंगा परियोजना के जल में किन राज्यों का हिस्सा है? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर है आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश तथा महाराष्ट्र का तेलुगु गंगा परियोजना के जल में हिस्सा है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, हिंदुस्तान केबल्स फैक्ट्री कहाँ स्थित है? तो फ्रेंड्स हिंदुस्तान केबल्स फैक्ट्री स्थित है बंगलुरु में। नेक्स्ट है, बकिंघम नहर का मुख्य उपयोग है। इसका सही आंसर है नौका गमन में। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, मध्य अक्षांशीय घास के मैदान क्या कहलाते हैं? पंपाज और स्टेपीज कहलाते हैं। नेक्स्ट है, नर्मदा और ताप्ती नदियों से कौन सा पर्वत घिरा है? तो फ्रेंड्स नर्मदा और ताप्ती नदियों से सतपुड़ा पर्वत घिरा हुआ है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, सबसे अधिक मात्रा में रेडियो सक्रिय पदार्थ किस चट्टान से प्राप्त होता है? तो फ्रेंड्स, सबसे अधिक मात्रा में रेडियो सक्रिय पदार्थ ग्रेनाइट चट्टान से प्राप्त होता है। नेक्स्ट है, वह नदी कौन सी है जिस पर सलाल जल विद्युत शक्ति परियोजना का निर्माण किया गया है? तो फ्रेंड्स, सलाल जल विद्युत परियोजना का निर्माण किया गया है चिनाब नदी में, जो कि जम्मू कश्मीर में है। ओके फ्रेंड्स, तो आपको याद रखना है कि चिनाब नदी जो कि जम्मू कश्मीर में है उसमें सलाल जल विद्युत शक्ति परियोजना का निर्माण किया गया है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, तटरेखा से समुद्र में वह अधिकतम दूरी कितनी है जहां तक किसी देश का अनन्य आर्थिक क्षेत्र फैला हुआ है? तो फ्रेंड्स, इसका सही आंसर है 200 नॉटिकल मील। ओके फ्रेंड्स, तो 200 नॉटिकल मील तक समुद्र किसी देश का अनन्य आर्थिक क्षेत्र फैला होता है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय पर्यावरण शोध संस्थान नेशनल इन्वायरमेंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट किस स्थान पर स्थित है? तो फ्रेंड्स, इसका सही आंसर है नागपुर में। राष्ट्रीय पर्यावरण शोध संस्थान नागपुर में स्थित है। नेक्स्ट है, निषिद्ध शहर किसका उपनाम है? तो फ्रेंड्स, निषिद्ध शहर नाम है लहसा, जो कि तिब्बत का है। लहसा का निषिद्ध शहर नाम है जो कि तिब्बत में स्थित है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, नूबियन मरु मरुभूमि कहाँ स्थित है? तो फ्रेंड्स, नूबियन मरुभूमि स्थित है सूडान में। कहाँ स्थित है नूबियन मरुभूमि? सूडान में स्थित है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, भारतीय मान समय एवं ग्रीनविच मध्य समय के बीच कितने समय का अंतर है? तो फ्रेंड्स, भारतीय मानक समय और ग्रीनविच माध्य समय के बीच साढ़े पाँच घंटे का अंतर है, यानी पाँच घंटे तीस मिनट का अंतर है भारतीय मानक समय एवं ग्रीनविच माध्य समय के बीच में। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत में किस नाम से जानी जाती है? तो फ्रेंड्स, ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत में सांगपो के नाम से जानी जाती है। नेक्स्ट है, फूलों की घाटी किस राज्य में स्थित है? तो फ्रेंड्स, फूलों की घाटी स्थित है उत्तराखंड राज्य में। नेक्स्ट है, गल्फ स्ट्रीम क्या है? तो फ्रेंड्स, इसका सही आंसर है गल्फ स्ट्रीम अटलांटिक महासागर में एक उष्ण धारा है। क्या है गल्फ स्ट्रीम? अटलांटिक महासागर में एक गर्म धारा है या उष्ण धारा है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, जामनगर जो कि गुजरात में है में कार्यरत रिफाइनरी किस कंपनी की है? तो फ्रेंड्स, जामनगर में कार्यरत रिफाइनरी रिलायंस कंपनी की है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, विश्व वन दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स विश्व वन दिवस मनाया जाता है 21 मार्च को। कब मनाया जाता है विश्व वन दिवस? 21 मार्च को मनाया जाता है। नेक्स्ट है, जम्मू कश्मीर राजमार्ग पर जवाहर सुरंग किस पर्वत श्रेणी में स्थित है? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर है पीर पंजाल श्रेणी में। जम्मू कश्मीर राजमार्ग पर जवाहर सुरंग पीर पंजाल श्रेणी में स्थित है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, लद्दाख एवं जास्कर पर्वत श्रेणियों के बीच से कौन सी नदी प्रवाहित होती है? तो फ्रेंड्स लद्दाख एवं जास्कर पर्वत श्रेणियों के बीच से सिंधु नदी प्रवाहित होती है। कौन सी नदी? सिंधु नदी प्रवाहित होती है। नेक्स्ट है, 2001 की जनगणना के अनुसार भारत का सर्वाधिक घना आबाद राज्य है। कौन सा है फ्रेंड्स? पश्चिम बंगाल है। फ्रेंड्स हमने ये क्वेश्चन छोड़ दिया है क्योंकि ये क्वेश्चन मुझे करेक्ट नहीं लग रहा है, इसलिए फ्रेंड्स इस क्वेश्चन को छोड़कर हम अगले क्वेश्चन को पढ़ेंगे, जो कि है कि 2001 की जनगणना के अनुसार भारत का सर्वाधिक घना आबाद वाला घना आबाद राज्य है, तो कौन सा है फ्रेंड्स? पश्चिम बंगाल है। नेक्स्ट है, भारत का मौसम मानचित्र किस प्रक्षेप पर बनाया जाता है? तो फ्रेंड्स भारत का मौसम मानचित्र मार्केटर प्रक्षेप पर बनाया जाता है। नेक्स्ट है, हवाई द्वीप की खोज किसने की थी? तो फ्रेंड्स हवाई द्वीप की खोज की थी जेम्स कुक ने की थी। हवाई द्वीप की खोज जेम्स कुक ने की थी। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, नाइजीरिया की राजधानी क्या है? तो फ्रेंड्स नाइजीरिया की राजधानी है अबूजा। क्या है नाइजीरिया की राजधानी? अबूजा है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, भारत में किस स्थान पर कॉफी तथा चाय दोनों की खेती की जाती है? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर है नीलगिरी की पहाड़ियों पर। भारत में कॉफी तथा चाय दोनों की खेती नीलगिरी पहाड़ियों में की जाती है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, विश्व में लौह इस्पात का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला केंद्र है, कौन सा है? पिट्सबर्ग। विश्व में लौह इस्पात का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला केंद्र पिट्सबर्ग है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, भारत में किस स्थान पर कॉफी तथा चाय दोनों की खेती की जाती है? तो फ्रेंड्स ये फिर से रिपीट हो गया क्वेश्चन ये वाला कि भारत और कि भारत में किस स्थान पर कॉफी तथा चाय दोनों की खेती की जाती है, तो इसका सही आंसर है नीलगिरी की पहाड़ियों पर। नेक्स्ट है, विश्व में लौह इस्पात का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला केंद्र है पिट्सबर्ग। ये भी क्वेश्चन रिपीट हो गया, सॉरी। नेक्स्ट है, बांदीपुर अभ्यारण्य किस राज्य में है? तो फ्रेंड्स कर्नाटक राज्य में है। भारत में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो फ्रेंड्स भारत में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य है राजस्थान। कौन सा राज्य है? राजस्थान है भारत में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य। नेक्स्ट है, कोरापुट किस उद्योग के लिए जाना जाता है? तो फ्रेंड्स कोरापुट जाना जाता है वायुयान उद्योग के लिए। नेक्स्ट है, सागरमाथा के रूप में किसे जाना जाता है? तो फ्रेंड्स सागरमाथा के रूप में एवरेस्ट पर्वत को जाना जाता है। नेक्स्ट है, विश्व का कॉफी पोर्ट कहलाता है। कौन कहलाता है फ्रेंड्स? सेंटोस विश्व का कॉफी पोर्ट कहलाता है। नेक्स्ट है, पाक जलडमरू मध्य स्थित है। कहाँ स्थित है फ्रेंड्स? मन्नार की खाड़ी में। मन्नार की खाड़ी तथा बंगाल की खाड़ी के बीच में। पाक जलडमरू मध्य मन्नार की खाड़ी तथा बंगाल की खाड़ी के बीच में स्थित है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, किस पड़ोसी देश के साथ भारत की सर्वाधिक लंबी सीमा है? तो फ्रेंड्स चीन के साथ भारत की सर्वाधिक लंबी सीमा है। नेक्स्ट है, भारत में दालों का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। कौन सा है? मध्य प्रदेश। भारत में दालों का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य मध्य प्रदेश है। नेक्स्ट है, विश्व में सबसे गहरी झील कौन सी है? तो फ्रेंड्स विश्व में सबसे गहरी झील है बैकाल झील, जो कि साइबेरिया में स्थित है। नेक्स्ट है, ब्राजील धारा है उत्तर दक्षिण अटलांटिक महासागर की शीतल धारा। ब्राजील धारा क्या है? दक्षिण अटलांटिक दक्षिण अटलांटिक महासागर की शीतल धारा है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, विश्व के सात अजूबों में सम्मिलित चीचेन इट्जा कहाँ स्थित है? तो फ्रेंड्स चीचेन इट्जा स्थित है मैक्सिको में। नेक्स्ट है, जनसंख्या के घटते क्रम से चीन और भारत के बाद कौन से दो देश आते हैं? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर है संयुक्त राज्य अमेरिका और इंडोनेशिया। जनसंख्या के घटते क्रम से चीन और भारत के बाद संयुक्त राज्य अमेरिका और इंडोनेशिया आते हैं। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, सूर्य से दूरी के क्रम में कौन से दो ग्रह मंगल और यूरेनस के बीच आते हैं? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर है बृहस्पति और शनि, जो कि सूर्य से दूरी के क्रम में मंगल और यूरेनस के बीच आते हैं। नेक्स्ट है, केंद्रीय धान अनुसंधान संस्थान कहाँ अवस्थित है? तो फ्रेंड्स केंद्रीय धान अनुसंधान संस्थान अवस्थित है कटक में। नेक्स्ट है, मिश्रित खेती किसे कहते हैं? तो फ्रेंड्स मिश्रित खेती कहते हैं विभिन्न फसलें उगाने के साथ साथ पशुपालन भी करना मिश्रित खेती या मिक्स्ड फार्मिंग कहलाता है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, ओंकारेश्वर परियोजना किस नदी से संबंधित है? तो फ्रेंड्स, ओंकारेश्वर परियोजना संबंधित है नर्मदा नदी से। किससे संबंधित है ओंकारेश्वर परियोजना? नर्मदा नदी से संबंधित है। नेक्स्ट है, माल्टा किस सागर में अवस्थित है? तो फ्रेंड्स, माल्टा अवस्थित है भूमध्य सागर में। नेक्स्ट है, जब उन्नीस सौ तिरपन में आंध्र राज्य का एक अलग राज्य के रूप में गठन हुआ तो कौन सा शहर उसकी राजधानी बना था? तो फ्रेंड्स, इसका सही आंसर है कर्नूल। जब उन्नीस सौ तिरपन में आंध्र प्रदेश राज्य का एक अलग राज्य के रूप में गठन हुआ था तो उस समय आंध्र प्रदेश की जो राजधानी बना था वो था कर्नूल। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, मानस किस नदी की सहायक नदी है? तो फ्रेंड्स, मानस ब्रह्मपुत्र नदी की सहायक नदी है। किसकी सहायक नदी है मानस? ब्रह्मपुत्र नदी की। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, जहां पूर्वी घाट तथा पश्चिमी घाट मिलते हैं वहां कौन सी पहाड़ियां अवस्थित हैं? तो फ्रेंड्स, जहां पर पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट मिलते हैं वहां पर नीलगिरी पहाड़ियां अवस्थित हैं। कौन सी पहाड़ियां? नीलगिरी पहाड़ियां। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है, काहिरा या मिस्र किस जलवायु क्षेत्र में स्थित है? तो फ्रेंड्स, मिस्र अवस्थित है भूमध्य सागरीय जलवायु क्षेत्र में। काहिरा या मिस्र भूमध्य सागरीय जलवायु क्षेत्र में स्थित है। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स ये थे ज्योग्राफी के महत्वपूर्ण One liner questions. फ्रेंड्स, ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं क्योंकि ये कई बार एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.